नमस्कार। बटोगे तो कटोगे का बयान अब bjp के लिए ही बड़ी मुसीबत बन गया है। एक तरफ तो महाराष्ट्र में योगी के इस बयान का विरोध खुद अजीत पवार ने कर दिया है, योगी आदित्यनाथ को प्रचार के लिए बुला नहीं रहे हैं, और दूसरी तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपनी एक लाइन दे ली है कि एक रहोगे तो सेफ रहोगे। दूसरी तरफ अखिलेश यादव ने एक बयान देकर सियासी भूचाल ला दिया है। अखिलेश यादव ने कहा है कि महाराष्ट्र चुनाव के बाद योगी की कुर्सी नहीं बचेगी। अब इस बात के क्या मायने हैं, महाराष्ट्र में, झारखंड में क्या होने जा रहा है, उत्तर प्रदेश में होने वाले उपचुनाव क्या कहते हैं, इन सब पर बात करने के लिए आज हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार केपी मलिक सर है। केपी मलिक सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी धन्यवाद।
मलिक सर, अखिलेश यादव ने ये बात कहकर कि महाराष्ट्र चुनाव के बाद उनकी कुर्सी नहीं बचने वाली है, डीजीपी बीजीपी तक नहीं बदलवा पा रहे हैं, ये बात कहकर बहुत बड़ा सियासी भूचाल ला दिया है। हर तरफ इसी की चर्चा चल रही है। इसके मायने क्या देख रहे हैं केपी मलिक सर?
देखिए प्रज्ञा, ये कोई नई बात नहीं है कि शीर्ष नेतृत्व योगी को हटाना चाहते हैं, क्योंकि शीर्ष नेतृत्व की वहां चल नहीं रही है। जैसे कि आप देखेंगे दिल्ली के चारों तरफ जिस प्रकार से रबर स्टैम्प मुख्यमंत्री बैठे हुए हैं, इसी तरह से शीर्ष नेतृत्व एक रबर स्टैम्प मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश में बिठाना चाहता है। और कई जगह जो नाक में दम बाबा ने किया हुआ है शीर्ष नेतृत्व के, उससे कहीं ना कहीं निजात पाना चाहता है। अगर हम हाल ही के मामले में देखें, आपने लोकसभा चुनाव में देखा कि किस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी को नुकसान हुआ, उसका जिम्मेदार भी कहीं ना कहीं दिल्ली बाबा को मान रही है। और दूसरा, बाबा ने जो ब्रह्मास्त्र चला है बटोगे तो कटोगे का, इससे खाली विपक्षी जो खेमा है उसमें खलबली नहीं है, अंदर वाला जो खेमा है दिल्ली का, वहां भी हड़कंप मचा हुआ है। उनको लगा है कि ये जो मौन सहमति आरएसएस ने दे दी है बाबा को, कटोगे और तो बटोगे वाले मामले पे, इससे कहीं ना कहीं अंदर का खेमा भी घबराया हुआ है कि कहीं बाबा हिंदुत्व का कोई बड़ा ब्रांड ना बन जाए, कहीं हमारी मार्केट कम ना हो जाए, कहीं हमें हिंदुत्व वाले लोग थोड़ा ढीला ना छोड़ दें। क्योंकि बाबा की तो लोकप्रियता इसी पे है कि आजकल वो वन लाइनर दे रहे हैं। आपने देखा होगा पिछली बार उन्होंने कहा था कि जिनको यहाँ नहीं रहना है वो पाकिस्तान चले जाएं, या तो यूपी छोड़ दो और या जेल चले जाओ। वो तो एक लाइनर अपना देते हैं। तो उन्होंने जो एक लाइनर अपना सेंटेंस दिया है, बटोगे तो कटोगे, तो ये सुपरहिट चल रहा है। और इसी पे अखिलेश ने दिया है कि जुड़ेंगे तो जीतेंगे। अब नई नई चीजें इस पे आ रही हैं, अजीत पवार तक बात पहुंच गई है।
जी।
दूसरा, जो भारतीय जनता पार्टी के जो क्षेत्रीय नेता है महाराष्ट्र के, वो चाहते हैं कि योगी यहाँ आए और इस मामले को ज्यादा से ज्यादा बढ़ाएं, जबकि दूसरे जो उनके अलाइज हैं, चाहे वो शिंदे हों, चाहे वो अजीत पवार हों, और चाहे शीर्ष नेतृत्व, वो बिल्कुल नहीं चाहता कि योगी महाराष्ट्र जाए। तो इस तरह की परिस्थितियां भारतीय जनता पार्टी
अजीत पवार तो सर यहाँ तक कहते हैं कि बटोगे तो कटोगे महाराष्ट्र में चलेगा ही नहीं। ये बयान सिर्फ यूपी तक है, झारखंड तक है।
जी उनको नहीं, उनको पता है ये चलेगा, उनको पता है ये चलेगा और ये नुकसान उनका भी करेगा और भारतीय जनता पार्टी का भी करेगा। तो भारतीय जनता पार्टी के जो कट्टर हिंदुत्ववादी लोग हैं वो चाहते हैं कि बाबा महाराष्ट्र में आए और इस नारे को आगे बढ़ाएं, और उसी के तहत वो झारखंड जा रहे हैं, क्योंकि झारखंड में भी ये नारा बहुत पॉपुलर हो रहा है।
हम्म हम्म
आपने देखा होगा पिछली जितनी रैलियां झारखंड में हुई हैं, चाहे वो गृह मंत्री अमित शाह की हो, चाहे प्रधानमंत्री मोदी की हो, उनमें लोग नदारद हैं।
हम्म
जो आप कहते थे कि आदिवासी मुख्यमंत्री रहे हैं और वहां पे बड़ी भीड़ करेंगे वो, और बाद में पता चला कि वो तो कुछ आए ही नहीं भीड़ वहां पे।
हम्म हम्म
लेकिन बाबा की रैलियों में बाबा को सुनने के लिए हिंदुत्ववादी लोग आ रहे हैं और इसलिए शीर्ष नेतृत्व को खतरा हो रहा है। तो ये लड़ाई अब बाबा की जो लड़ाई है खाली बाहर वालों से या विपक्ष से नहीं है, अब लड़ाई अंदर खाने भी चल रही है और अंदर भी वार हो रहा है।
हम्म
तो इसलिए इसके तहत ये अखिलेश यादव का बयान आया है कि महाराष्ट्र के चुनाव के बाद, देखिए चुनाव में हारे या जीते, और आप जानते हैं कि हरियाणा में भी इन्होंने शाम दाम दंड भेद किया था, परिणाम क्या होंगे उसको छोड़ दीजिए, लेकिन परिणामों के बाद बाबा को हटाने के लिए एक बड़ा चक्रव्यूह रचा जाएगा।
हम्म हम्म
अब बाबा उस चक्रव्यूह में से बाहर आ जाते हैं या उसमें फंस जाते हैं और उनकी राजनीतिक हत्या हो जाती है, ये तो खैर सवाल बाद का है, लेकिन कोशिश इसकी पूरी होगी और शीर्ष नेतृत्व इनको निपटाने का काम पूरा करेगा। क्योंकि यहां तक भी खबरें हैं कि शीर्ष नेतृत्व ने मूक सहमति दे दी है इस नारे पे भी और योगी आदित्यनाथ के आगे बढ़ाने के चेहरे के रूप में भी, क्योंकि मोदी जी का जो समय था वो समाप्त हो चुका है।
हम्म हम्म
अब मोदी जी को जो प्राप्त करना था, मोदी जी को जो पार्टी को देना था वो दे चुके, पार्टी को जहां तक ले जाना चाहते थे ले जा चुके। अब वो फ्यूज बल्ब के हिसाब से एक है। और आज अगर पार्टी झूल रही है कि ना सरकार है कि नहीं है, बीच में लटकी हुई है, हमेशा खतरा रहता है कि बैसाखी कब निकल जाए, बैसाखी कब निकल जाए। तो इसलिए आरएसएस और bjp चाहती है कि नया एक बड़ा हिंदू ब्रांड चेहरा हमारा आए, आगे आए और हम उसको लेके चलें। क्योंकि हमें यह भी समझना होगा कि भारतीय जनता पार्टी तमाम हथकंडे अपना ले, लेकिन उसको हिंदुत्व के नाम पे लड़ाई लड़नी पड़ेगी। हिंदुत्व के नाम पे उसको कट्टर एक अडवाणी की छवि वाला नेता चाहिए, जो अगर हम तमाम नजर घुमा के देखें तमाम नेताओं पे, वो हमारी तलाश योगी पे आके रुकती है।
हम्म
और योगी एक हिंदुत्व का ऐसा कट्टर हिंदुत्व का ब्रांड बन सकते हैं जिसको भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस को तलाश है, और वो तलाश योगी पे आगे पूरी होती है। इसलिए योगी को आगे बढ़ाने के लिए एक खेमा लगा हुआ है और उससे जो दूसरे वाला खेमा है, गुजराती खेमा, वो घबराया हुआ है।
हम्म
तो ये लड़ाई अब विपक्ष के साथ ना होके अंदरूनी लड़ाई हो गई है और बहुत बड़ी लड़ाई हो गई है, और गोदी मीडिया इसको दिखाएगा नहीं। आप इसी में जोड़ के अगर देख लें, जो हम इतने दिन से जिक्र कर रहे हैं, ये बात तो नेताओं ने तो अभी कही है, हम लोग बहुत पहले से कह रहे हैं, पहले केजरीवाल ने कहा, अभी अखिलेश ने कहा, अभी और भी कई लोग कहेंगे।
हम्म हम्म बिल्कुल हाँ। हम्म
इसी से जोड़ के आपको संजय जोशी को देखना पड़ेगा, क्योंकि संजय जोशी को शीर्ष नेतृत्व बिल्कुल नहीं चाहता, लेकिन आरएसएस ने खूंटा गाड़ दिया, आरएसएस ने कह दिया कि संजय जोशी की वापसी तय है।
हम्म हम्म
और संजय जोशी की वापसी अगर होती है, भले ही वो राष्ट्रीय अध्यक्ष की पोस्ट पे ना हो, राष्ट्रीय महासचिव की पोस्ट पे हो या संगठन मंत्री की पोस्ट पे हो, तो दोनों बहुत प्रभावी पद हैं। तो वहां आते ही अगर संजय जोशी उधर आते हैं और बाबा इधर मजबूत होते हैं तो गुजराती खेमा बहुत कमजोर हो जाएगा और कब वो लुढ़क जाए, इससे कहीं ना कहीं घबराहट उन लोगों को है। उसी के तहत ये इस तरह के हथकंडे चल रहे हैं कि बाबा को निपटाने, बाबा को कमजोर करने का कार्य उनका प्रगति पे चल रहा है। जी
अच्छा, अब केपी मलिक सर, हम देख रहे हैं इस समय नारे बड़े चलन में आ गए हैं, इधर से कुछ बयान आ रहे हैं, उधर से कुछ बयान आ रहे हैं। कभी योगी आदित्यनाथ कहते हैं कि जहां देखे सफाई वहां बेटी घबराई। पहली बात तो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने ये जो बात कही है, डबल इंजन की सरकार है उत्तर प्रदेश में, उसके बावजूद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने ये जो बात कही कि जहां देखे सफाई वहां बेटी घबराई, इसके क्या मायने हैं आपसे पूछूंगी। लेकिन मैं पहले ये जानना चाहूंगी कि अखिलेश यादव भी कह रहे हैं कि उन्होंने भी एक नया नारा दिया कि मुख्यमंत्री जी को अंग्रेजी नहीं आती है और पीडीए को लेकर चल रहे हैं। आपको क्या लग रहा है इस उपचुनाव में होने क्या जा रहा है? ये नारे कमाल करने वाले हैं कि इस बार कुछ नाराजगी है, क्या दिखने वाला है उपचुनाव में?
देखिए प्रज्ञा, अगर हम योगी जी को देखें तो वो वन लाइनर हमेशा देते हैं और इस बार कुछ ज्यादा वन लाइनर नारे दे रहे हैं वो अलग अलग रैलियों में, अलग अलग चुनाव में।
अखिलेश यादव इन्हीं वन लाइनर्स को कह रहे हैं कि बौखला गए हैं डर के मारे, हार का डर है, ये खौफ है,
और जी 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 नहीं, अखिलेश यादव कहीं ना कहीं सच कह रहे हैं, उनको भी पता है और बाबा को भी पता है कि यूपी में वो अगर चाह रहे हैं कि 9 की 9 सीट उनको मिल जाए तो बहुत टेढ़ी खीर है।
मुश्किल है।
बाबा की अगर 6 सीटें से कम आती हैं तो बाबा परीक्षा में फेल हो जाएंगे और बाबा परीक्षा में किसी भी लिहाज से फेल नहीं होना चाहते क्योंकि उनका रिजल्ट दिल्ली में खराब हो जाएगा। तो उसी के तहत बाबा जो है इस तरह के नारे भी दे रहे हैं, इस तरह की कोशिश भी कर रहे हैं। बाबा भी अपने बलबूते शाम दाम दंड भेद कर रहे हैं। हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि जिस तरह फ्री हैंड लोकसभा के चुनाव में अमित शाह के पास था, उसी तरह फ्री हैंड इस बार बाबा के पास है और जो भी हार जीत होगी उसका सेहरा बाबा के सिर बंधेगा। अगर और आप ये देखिए कि उत्तर प्रदेश में एक बड़ा आपके यहाँ चल रहा है, जो लगभग 20,000 छात्र धरना दे रहे हैं प्रयागराज में, उस पर सरकार का कोई ध्यान नहीं है और आपके उप मुख्यमंत्री जाके उनका समर्थन कर देते हैं। तो ये क्या जताता है कि बाबा की टांग खिंचाई अंदर से भी चल रही है। ऐसा नहीं है कि खाली अखिलेश यादव या विपक्षी कांग्रेस या दूसरे दल ही उनकी खिंचाई कर रहे हैं, उनकी खिंचाई उनके अंदर के लोग भी कर रहे हैं। तो वो चीजें बंद नहीं हुई है। जैसे बीच में खबरें आई थी कि नहीं नहीं वह मामला समाप्त हो गया है, अब सहमति बन गई है, दिल्ली लखनऊ के बीच की तलखी खत्म हो गई है, तो ऐसा कुछ नहीं है। वो तलखी बरकरार है और वो तलखी वो चाहते हैं कि बढ़ी रहे और दिल्ली चाहता है कि बाबा कमजोर रहे। दिल्ली भी नहीं चाहता कि बाबा अगर 7 सीटें जीत लेते हैं तो वो एक मजबूत मुख्यमंत्री या मजबूत नेता के रूप में उभरे, इसलिए वो चाहते हैं वो कमजोर बने रहे ताकि उनका दबाव उनके ऊपर बरकरार रहे।
जी। और आप एक चीज और देखेंगे, जो वन लाइनर की आप बात कर रहे हैं बाबा की, वन लाइनर पे ही, इस वन लाइनर को मोदी जी ने एक्सेप्ट नहीं किया है। मोदी जी ने कहा एक रहोगे तो सेफ रहोगे।
अपनी अलग लाइन दी है।
हाँ, अलग लाइन दी है, कहीं उनको ये ना हो जाए, क्योंकि वो नहीं चाहते कि कोई भी बड़ा सेहरा जो है किसी और के सर बन जाए और वो साइड पर रह जाए। तो इसलिए उन्होंने कहा कि नहीं, बाबा का नारा ठीक नहीं है, हमारा एक है। थोड़ी अंग्रेजी भी जोड़ दी उन्होंने, क्योंकि अखिलेश ने जैसे कहा कि योगी जी को अंग्रेजी आती नहीं है, लेकिन मोदी जी नहीं चाहते कि कोई उनको कहे इनको अंग्रेजी नहीं आती, वो तो अंग्रेजी के विद्वान है, आपको पता ही है, उनकी डिग्री वगैरह भी आई थी।
हाँ।
तो इसलिए उन्होंने कहा कि एक है तो सेफ है। तो उन्होंने हिंदी अंग्रेजी को मिक्स करके एक बहुत अच्छा नारा बनाया है, लेकिन वो नारा चल नहीं रहा है, चल ही रहा है, बटोगे तो कटोगे, और बटोगे तो कटोगे, बटोगे तो कटोगे का सीधा सीधा मतलब है, कई लोग उसको कटवा कह के जोड़ रहे हैं, सीधा जोड़ देना उसमें कुछ करना ही है।
बटोगे तो कटोगे।
अब सेफ वाले में फिर डिकोड करना पड़ता है कि किससे सेफ रहेंगे, सेफ का मतलब क्या है, तो किससे बता रहे हैं एक रहेंगे तो सेफ रहेंगे, हम तो एक ही है। तो इसलिए उनका नारा कंफ्यूजन वाला है, बाबा के नारे में कोई कंफ्यूजन नहीं है। इसलिए बाबा का नारा उनके,
जनता पर इसका क्या असर पड़ेगा केपी मलिक सर? क्योंकि ये जो नारे हैं बटोगे तो कटोगे और जहां दिखे सफाई वहां बिटिया घबराई, तो ये डबल इंजन की सरकार है। अगर डबल इंजन की सरकार होते हुए बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा लेकर सत्ता में आने वाली सरकार के होते हुए अगर बेटियां सेफ नहीं है और इंसान लोग कटे जा रहे हैं और कोई काटे दे रहा है, तो लानत है ऐसी सरकार पे सर। ऐसी सरकार तो गिरी जानी चाहिए।
देखिए प्रज्ञा, पहले तो हमें ये देखना होगा, भले ही डबल इंजन की सरकार आप बाहर से कह दें, डबल इंजन की सरकार है नहीं, केंद्र का सहयोग लखनऊ को बिल्कुल कहीं दिखाई देता नहीं है। दूसरा, मैं आपको एक चीज कह दूं, जो बाबा ने एक नैरेटिव घड़ा था पहले 3 सालों में कि कानून व्यवस्था उत्तर प्रदेश की बहुत बढ़िया हो गई है, वो नैरेटिव अब समाप्त होता जा रहा है। उत्तर प्रदेश में पुलिस में करप्शन, उत्तर प्रदेश में जिस प्रकार से महिलाओं के साथ घटनाएं लगातार आ रही हैं, जिस तरह से लूटपाट हो रही है, जिस तरह की रोज अपराध बढ़ रहे हैं, उससे बाबा का वो पुराना जो नैरेटिव था वो ध्वस्त होता जा रहा है और बाबा इस पर घिरते जा रहे हैं। मैं आपको एक चीज और बताना चाहता हूं, जिस चीज ने बाबा को बहुत फायदा दिया था 2019 के चुनाव में, 2022 के चुनाव में, सॉरी, आपने जो देखा था कि कानून व्यवस्था बाबा की बहुत अच्छी है और बाबा के ऊपर कोई किसी तरह का आरोप नहीं था, तो बाबा के ऊपर जातिवाद का आरोप बहुत चिपक गया है और बाबा का जो नैरेटिव था ये समाप्त हो चुका है कानून व्यवस्था का। तो बाबा को ये बहुत बड़ा डेंट दे रहा है और इस चुनाव में भी दे रहा है, उपचुनाव में भी। तो इसलिए बाबा को इनसे निकलने के लिए
लेकिन बाबा बड़े अकेले हो गए हैं, बहुत अकेले हो गए हैं केपी मलिक सर।
बाबा
उधर शपथ ग्रहण में देखिए, शपथ ग्रहण में दोनों उप मुख्यमंत्री अलग बैठे थे, मीटिंग्स में आते नहीं हैं।
के अकेले होने का,
केशव प्रसाद मौर्य भी छात्रों का समर्थन करने प्रयागराज पहुंच गए। अब बाबा बहुत अकेले पड़ गए हैं। बाबा की चला चली की बेला तय है, अखिलेश यादव भी कह रहे हैं।
नहीं, देखिए, मैं कह रहा हूं कि बाबा को निपटाने के लिए दिल्ली लगा हुआ है, पूरा जोर लगा रहा है। और बाबा को अगर संजीवनी मिल सकती है तो वो इसलिए मिल सकती है कि उनके रिजल्ट बहुत अच्छे यूपी में आए, जिसकी संभावना फिलहाल तो दिखाई दे नहीं रही है। तो हो सकता है कि बाबा को हटाने का एक रास्ता उनको मिल जाए इस बहाने के इनके रिजल्ट बहुत अच्छे नहीं रहे हैं, वो तो खैर समय बताएगा। लेकिन मैं कह रहा हूं उन्होंने बाबा को घेरने में कोई कमी नहीं छोड़ी है और परिस्थितियां भी ऐसी बन रही है।
नहीं छोड़िए।
दूसरी चीजें ये है कि लखनऊ में भी अगर आप देखेंगे उनके चारों तरफ जो घेरा है, चाहे उसमें कई मंत्रियों का, नेताओं का घेरा हो, चाहे उसमें नौकरशाहों का घेरा हो, वो भी दिल्ली के संपर्क में है। तो बाबा तो वास्तव में ही अकेले पड़े हैं। और एक भले ही मजाक में अखिलेश यादव ने कहा हो कि बाबा को अंग्रेजी नहीं आती है, इसलिए इस अंग्रेजी के चक्कर में ही बाबा के ऊपर नौकरशाहों का एक दबाव है और नौकरशाह जो है उनको घेर ले रहे हैं और दबाव में ले ले रहे हैं। इसका उदाहरण अगर आपको देखना हो तो यहाँ मायावती का उदाहरण हम ले सकते हैं कि किस प्रकार से वो नौकरशाही को साध के रखती थी और नौकरशाह उनके सामने थर थर कांपते थे। यहाँ उल्टा है, यहाँ आप एक भी नौकरशाह का नाम ऐसा नहीं बता सकते कि बाबा से वो थर थर कांप रहे हो या बाबा से वो डर रहे हो। यहाँ नौकरशाही बाबा के ऊपर हावी है, हमें ऐसा दिखाई देता है और उसके नतीजे बहुत अच्छे नहीं रहते हैं चुनाव में अगर कोई मुख्यमंत्री ऐसे दबाव में काम करता है। तो मुझे लगता है यहाँ बाबा डबल इंजन की सरकार नहीं, डबल दबाव में काम कर रहे हैं। एक दबाव दिल्ली का है और एक जो लखनऊ का ये घेरा है उसका दबाव है, तो डबल दबाव में बाबा काम कर रहे हैं। इसलिए वो मुझे लगता है कि थोड़े घबराहट में दिख रहे हैं आजकल, अगर आप देखेंगे बारीकी से। जी
अच्छा, महाराष्ट्र में भी बहुत हालत खराब है bjp की, हम देख रहे हैं। पहली बात तो एनडीए का जो सारे गठबंधन दल है, मैं महायुति की बात कर रही हूँ, सब बिखरे हुए हैं, कुछ ना कुछ तो सामने आ ही जाता है। कभी अजीत पवार की नाराजगी देखिए, योगी आदित्यनाथ को प्रचार करने के लिए भी नहीं बुला रहे हैं, शिंदे अलग थलग कर दिए गए हैं, शिंदे के ऊपर भी तलवार लटक रही है, कब उनका पत्ता कट जाएगा। अमित शाह ने ये बात साफ कह दिया कि शिंदे अभी तो सीएम है, लेकिन चुनाव के बाद तो महायुति तय करेगा कि कौन होगा मुख्यमंत्री। तो अब इन सब को लेकर क्या आप कहेंगे, क्योंकि महाराष्ट्र में तो bjp विरोधियों से नहीं, विपक्षियों से नहीं, अपने ही गठबंधन दलों से लड़ रही है। महाराष्ट्र में क्या होने जा रहा है केपी मलिक सर?
देखिए प्रज्ञा, अगर आप महाराष्ट्र की तस्वीर देखें, बहुत डिटेल तो मैं चीजें नहीं बता सकता, लेकिन ऊपर से जो हमें एक परिदृश्य दिखाई देता है उस पर मैं आपको कह सकता हूं कि भारतीय जनता पार्टी ने जो वहां पे ऑपरेशन कमल चलाया था और उसके तहत उन्होंने वहां पे कीचड़ बिखेरना शुरू किया था अच्छा कमल खिलाने के लिए, भारतीय जनता पार्टी उसमें सफल नहीं हो पाई और तीन तीन बार उन्होंने वहां पे खेती करने के लिए हल चलाया, तीन तीन बार उन्होंने कोशिश की, लेकिन वो उस कोशिश में कहीं ना कहीं सफल होते दिखाई नहीं दिए। और एक बड़ा सवाल उठ के ये आ गया कि अगर आपको शिवसेना के साथ ही सरकार बनानी थी और आपको शिवसेना के व्यक्ति को ही मुख्यमंत्री बनाना था तो उसमें उद्धव ठाकरे क्या बुरे थे?
भाई आपने भारतीय जनता पार्टी के तो मुख्यमंत्री को हटा के उसको उप मुख्यमंत्री बना दिया और आपने शिंदे को मुख्यमंत्री बना दिया, तो ऐसी कौन सी आपको पावर शिंदे ने दे दी जो उद्धव ठाकरे आपको नहीं दे रहे थे? तो उस पर कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी अंदर से ही घिरी हुई है, जो सवाल आरएसएस और भारतीय जनता पार्टी के दूसरे नेता उठा रहे हैं। दूसरी बात यह है कि यहाँ पे जो त्रिकोणीय मुकाबला दिखता है उसमें यह हो गया कि उद्धव ठाकरे को मराठा समाज की बड़ी सिंपैथी मिल रही है वहां पे, और शिंदे को एक गद्दार के रूप में देखा जा रहा है जिसका नुकसान उसको होते हुए साफ दिख रहा है। हालांकि शिंदे ने वहां पे नोटों की नदी बहाई हुई है। शिंदे चाहते हैं कि मेरे नंबर अगर भारतीय जनता पार्टी से अधिक रहे तो मैं उनको दबा सकता हूं, मैं भारतीय जनता पार्टी पर दबाव बना सकता हूं, मैं अमित शाह पे दबाव बना सकता हूं, वो इस चक्कर में लगे हुए हैं। दूसरा यह है कि अजीत पवार का यह है कि अजीत पवार को यह लग गया है क्योंकि पवार जो शरद पवार हैं वो मैदान में आ चुके हैं, तो अजीत पवार कहीं ना कहीं अपने छोटे क्षेत्र में ही घिरे हुए नजर आ रहे हैं, तो उनको अपना भविष्य कुछ नजर आ नहीं रहा है, इसलिए वो इस तरह की बातें करते हैं। क्योंकि अगर आप देखेंगे अजीत पवार को जब भारतीय जनता पार्टी में लिया था तो सबसे बड़े भ्रष्टाचारी, सबसे बड़े आरोप उन्हीं के ऊपर थे। तो ये कहा कि भारतीय जनता पार्टी की ऐसी क्या मजबूरी हो गई कि आपको तमाम भ्रष्टाचारियों को लेना पड़ा, उसी भ्रष्टाचार के ऊपर आप कई पिछले चुनाव लड़ चुके हैं और जीत चुके हैं, और आज उन्हीं भ्रष्टाचारियों को साथ ले लिया आपने, तो इसका मतलब महाराष्ट्र में भ्रष्टाचार समाप्त हो चुका है। तो भारतीय जनता पार्टी की स्थिति महाराष्ट्र में बहुत ज्यादा खराब है और मुझे ये साफ साफ दिखाई दे रहा है कि वहां पे शरद पवार और शिवसेना को बड़ा फायदा मिलता हुआ मुझे दिख रहा है, और सबसे ज्यादा नुकसान शिंदे और पवार को होता हुआ नजर आ रहा है। कांग्रेस का इसमें रहेगा कि जहां कांग्रेस सहमति से लड़ रही है, कांग्रेस के अच्छे नंबर आ सकते हैं, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी से और शिंदे से बहुत ज्यादा नाराज लोग हैं वहां पे, तो इसलिए मुझे सीधा सीधा फायदा शिवसेना और शरद पवार और कांग्रेस को होता हुआ दिखाई दे रहा है। हालांकि वो फायदा हमें हरियाणा में भी दिखाई दे रहा था, लेकिन लास्ट में जो शाम दाम दंड भेद और इलेक्शन कमिश्नर का जो करंट है उसका नतीजा भी आपने देखा है। फिर कई सारे लोग थे जैसे केजरीवाल जी 5 सीटें कांग्रेस से नहीं ले रहे थे, अपनी जाके 89 सीटों पर लड़े थे, सारी सीटों पर जमानत जब्त की थी और अपनी चद्दर झाड़ के दिल्ली आ गए थे और कांग्रेस की सरकार हरा के bjp की सरकार बना दी थी उन्होंने। तो कई लोग ये भी सवाल उठा रहे हैं कि केजरीवाल ने क्यों नहीं समझौता किया कांग्रेस के साथ, केजरीवाल कौन है? अब केजरीवाल की बात भी बातें होने लगी कि केजरीवाल हैं कौन? जब मोदी जी का जादू पूरे देश में चल रहा है तो मोदी जी का जादू दिल्ली में क्यों नहीं चल रहा? मोदी जी का जादू पंजाब में क्यों नहीं चल रहा? जब गुजरात में चुनाव होते हैं तो वहां पे कांग्रेस के और भाजपा के बीच में केजरीवाल क्यों खड़े हो जाते हैं जाके? तो केजरीवाल के ऊपर भी तमाम सवाल उठने शुरू हो गए हैं और केजरीवाल महाराष्ट्र में भी कई जगह लड़ रहे हैं, आपको पता है। तो इसलिए जो इस तरह के लोग हैं ये भी अब चर्चा का विषय बने हुए हैं। तो भारतीय जनता पार्टी क्या गेम कर रही है, वो तमाम हथियार अपने आज भी साथ में लेके चल रही है, तो क्या रिजल्ट होंगे, क्या कहाँ पे कौन क्या हो जाएगा, कौन सी रणनीति वो ले आएंगे।
तो सर एक बात तो है कि निपटाने की कोशिश करने वाले खुद चल पाएंगे?
नहीं, देखिए प्रज्ञा, अगर आप देखेंगे तो काठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ती, ये भी लोगों ने कहा है, ये भी हमारे पूर्वजों ने ही कहा है, ये कोई नया कहीं से वो नहीं निकल आया कि ये जुमला है।
हम्म हम्म
काठ की हांडी एक बार दो बार चढ़ गई, काठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ती। भारतीय जनता पार्टी का चरित्र और चेहरा खासकर महाराष्ट्र में लोगों के सामने आ गया है, क्योंकि वहां कई चुनाव हो चुके हैं और मैंने कहा इन्होंने 3-3 ऑपरेशन चलाए।
हम्म
मैं तो लिखे हैं, कई आर्टिकल लिखे हैं इस पर कि इतना कीचड़ कमल खिलाने के लिए वहां इन्होंने फैलाया, तो वो कीचड़ में लोग फिसल के गिर रहे हैं मराठी लोग।
हम्म हम्म
और आपको एक चीज और मैं बता दूं, आपको शायद कई लोगों ने बोली नहीं होगी आपके चैनल पे भी, मराठी लोग इस बात से बहुत ज्यादा नाराज हैं कि तमाम जो केंद्र सरकार की योजनाएं थी, जो इंडस्ट्री की योजनाएं थी, तमाम योजनाएं वहां से हटा के महाराष्ट्र से सब गुजरात ले जाई।
हम्म
और गुजरात में आप इंडस्ट्री ले गए महाराष्ट्र से हटा के, जो पुरानी भी कुछ इंडस्ट्री या पुराने भी कुछ संस्थान थे उनको भी आप खींच के गुजरात ले गए। इसलिए महाराष्ट्र में भारतीय जनता पार्टी से काफी नाराजगी युवाओं में और बिजनेसमैन में, व्यापारियों में और उन लोगों में है। तो उसका भी खामियाजा भारतीय जनता पार्टी को इन चुनाव में भुगतना पड़ेगा।
हम्म
ऐसा नहीं है कि ये इशू नहीं चलेंगे, तमाम इशू चलते हैं, धार्मिक इशू भी चलेंगे।
हम्म
आप जिस तरह से निर्णय कर रहे हैं, जिस तरह से आप सुरक्षा की बात कर रहे हैं, कैसी सुरक्षा आपने दी है, आप कह रहे हैं मुसलमान हमारे भाई हैं, तो फिर ये मुसलमानों की हत्याएं कैसे हो गई हैं? अभी महाराष्ट्र में कितने बड़े मुस्लिम समाज के व्यक्ति की हत्या हुई है, तो कहां भारतीय जनता पार्टी की सुरक्षा चली गई?
हम्म
वहां तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार है और मुख्यमंत्री खुद कह रहे थे जाके कि हम सबको सुरक्षा देंगे। तो इस तरह के सवाल भी वहां पे जमीन पे चल रहे हैं जो आपको चुनाव में अपना रिजल्ट दिखाएंगे।
हम्म असर दिखाएंगे, बिल्कुल ठीक बात है सर।
जी।
अभी तक तो आरएसएस ये बात कर रही थी, धज्जियां उड़ा रही थी मोदी और शाह के बाहरी नेता भरो अभियान की। अब तो nitin gadkari ने कह दिया है कि भाजपा में कीड़े लग गए हैं, कीटनाशक छिड़कने की जरूरत है। क्या वाकई में सर भाजपा में कीड़े लग गए हैं?
देखिए प्रज्ञा, अगर आप देखें और nitin gadkari को आप सुने, nitin gadkari का महाराष्ट्र में एक अच्छा अपना असर है, अपनी बेल्ट में भी असर है और महाराष्ट्र में वो मंत्री भी रहे और उन्होंने कई काम भी किए, तो उनको एक ठीक ठाक नेता के रूप में लोग जानते हैं और लगातार वो इस तरह की बातें कह रहे हैं और पहली बार उन्होंने नहीं कहा।
हम्म
उनकी सबसे बड़ी नाराजगी इसी बात को लेके जो मैंने कहा कि जिनके ऊपर भारतीय जनता पार्टी आरोप लगाती थी, जिनको टारगेट करके भारतीय जनता पार्टी चुनाव लड़ती थी, आज वो भारतीय जनता पार्टी का पार्ट हो गए, भारतीय जनता पार्टी का हिस्सा हो गए।
हम्म हम्म
और उनका ये रहता है कि कितने लोग आएंगे। जब तमाम करप्ट लोग भारतीय जनता पार्टी में ही आ जाएंगे तो इसका मतलब करप्शन खत्म हो गया महाराष्ट्र में। अगर करप्शन खत्म हो गया है और तमाम लोग भाजपा में आ गए हैं तो बाकी लोगों को लेना बंद कर दीजिए। तो भारतीय जनता पार्टी की जो विचारधारा थी, अडवाणी की, अटल बिहारी वाजपेयी की पुरानी जो विचारधारा थी, वो विचारधारा कहाँ चली गई? वो विचारधारा महाराष्ट्र में तो कहीं दिखाई दे नहीं रही।
तो गडकरी हमेशा बोलते रहते हैं और गडकरी का अपने क्षेत्र में असर है। और एक अंदर की बात मैं आपको और बताता हूँ, इस बार इन्होंने गडकरी को भी निपटाने के लिए नागपुर में शाम दाम दंड भेद सब किया, वो अपने तरीके से जीत गए और खाली जीत भर गए हैं वो ऐसा नहीं, तो इसलिए वो खुद भी बहुत ज्यादा डरे हुए हैं, मैं आपको बता दूं, क्योंकि तोप का जो मुंह है अभी फिलहाल बाबा की तरफ है, बीच बीच में उनकी तरफ भी रहता है।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म।
अगर आप देखेंगे पिछले 10 साल में कितने सारे आरोप भारतीय जनता पार्टी के नेताओं पर, मंत्रियों पर लगे।
हम्म।
आप देखिए टैनी पे कितने आरोप लगे, ब्रजभूषण सिंह पे कितने आरोप लगे, कुछ नहीं हुआ।
हम्म।
और गडकरी पे सरकार रहते हुए, मंत्री रहते हुए 2 बार उन पे जो है छापे पड़ गए, 2 बार उनका जांच बैठ गई।
हम्म। जांच बैठी। हम्म।
बताइए, तो ये समझने की बात है कि तोप का मुंह कभी कभी गडकरी की तरफ भी चला जाता है कि वो ऐसा क्यों बोल रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो गडकरी बड़ा डर डर के आजकल बोल रहे हैं और उनके बोलने का कितना असर इस चुनाव में होगा वो आपको तो खैर परिणाम के बाद ही पता चलेगा, लेकिन असर तो होगा। और भारतीय जनता पार्टी का जो असली कार्यकर्ता है, भारतीय जनता पार्टी के या आरएसएस के जो असली लोग हैं, वो बड़े विमुख हैं आज के नेतृत्व से। और वो गुजराती गैंग कहते हैं, हम तो इसको शीर्ष नेतृत्व या दिल्ली कहते हैं, वो इसको गुजराती गैंग कहते हैं।
हम्म।
गुजराती गैंग से बहुत ज्यादा नाराजगी महाराष्ट्र के जो असली नेता हैं या धरातल के नेता हैं या पुराने नेता हैं, उनमें बहुत नाराजगी है। अगर आप पुराने नेताओं की किसी की भी बात करें, कई नेताओं को इन्होंने रास्ते से हटा दिया है, कई नेताओं की राजनीति इन्होंने खत्म कर दी है, तो उससे बहुत नाराजगी वहां लोकल में है। इसलिए भारतीय जनता पार्टी वहां बहुत कमजोर हालत में मुझे दिखाई देती है। जी
सर, झारखंड में भी हम जितने सर्वेस देख रहे हैं सर गोदी मीडिया में, झारखंड को लेकर bjp की जीत दिखा रहे हैं, बिल्कुल क्लीन स्वीप। लेकिन अगर ऐसा है केपी मलिक सर, तो फिर एक सवाल उठ रहा है कि कल्पना सोरेन को रैलियां क्यों नहीं करने दी जा रही है, हेमंत सोरेन की रैलियों में क्यों बाधा डाली जा रही है? ये खौफ, ये डर ही तो है।
देखिए प्रज्ञा, अगर आप देखें भारतीय जनता पार्टी के शाम दाम दंड भेद और जो इनके पास ब्रह्मास्त्र, तमाम ब्रह्मास्त्र हैं, उनका मुकाबला हेमंत सोरेन के बस का उस तरीके से नहीं है। हेमंत सोरेन इस लड़ाई को लड़ रहे हैं चुनाव के बलबूते, राइफल के बलबूते, और यहाँ परमाणु बम चल रहे हैं, यहाँ पीठ में चाकू घोंपने का काम चल रहा है, यहाँ इलेक्शन कमीशन आपके साथ है, तमाम एजेंसी। अब बताइए, छापे चल रहे हैं अभी भी चुनाव के दौरान? आपको पता है कि ये उनके करीबी हैं, ये फलाने हैं, ये ढिमके, उनके अभी भी सीबीआई ईडी के छापे चल रहे हैं, इनकम टैक्स के छापे चल रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो इनकम टैक्स के छापे या कोई भी छापे क्या चुनाव के दौरान चलने चाहिए? आप मार ले 2 महीने बाद, 4 महीने पहले, आप चुनाव के बाद छापे मारना। दूसरी बात यह है कि वहां पे लड़ाई जो है खाली भारतीय जनता पार्टी की, हेमंत सोरेन की नहीं है। वहां पे जो बैक साइड में जो बैठे हैं वहां पे अडानी की लड़ाई है। छत्तीसगढ़ जैसे, छत्तीसगढ़ अगर आप देखेंगे, पकड़ के दे दिया है अडानी को, और तमाम माइंस वहां पे, कोल की माइंस और दूसरी माइंस शुरू हो गई हैं, और पेड़ों की कटाई शुरू हो गई जो इतने दिन से बंद थी, और जो आएगा उसको कह देंगे गोली मार के कि ये तो आतंकवादी था, नक्सलवादी था।
अब यही चीज उनकी नजर जो है झारखंड पे है, तो एनी how हमें झारखंड को अपने कब्जे में लेना है और अपने जो व्यापारी मित्र हैं उनको देना है।
हम्म।
ये तो हमारी मजबूरी है, ये तो करना ही पड़ेगा। तो उसमें हमें किस हद तक जाना है वो भी देखना पड़ेगा। और ये जिस हद तक जाएंगे, क्या उसका मुकाबला हेमंत सोरेन कर पाएंगे? क्योंकि ये देखना होगा महाराष्ट्र में जिसको हम असली चाणक्य अपने सीनियर जर्नलिस्टों से भी सुनते आते हैं और हमने भी उनका जलवा देखा है, शरद पवार को राजनीति का चाणक्य माना जाता है, खासकर महाराष्ट्र का तो माना ही जाता है कि हर चीज उनकी उंगलियों पे होती है।
हम्म। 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 बिल्कुल।
अगर ऐसे व्यक्ति को बड़ी मुश्किलात महाराष्ट्र में आ रही है तो हेमंत सोरेन इतने बड़े चाणक्य नहीं है कि वो इनके वार को सहन कर लेंगे या इस लड़ाई में इनको मात देने की कोशिश करेंगे।
हम्म।
हालांकि वो लड़ाई बहुत अच्छी लड़ रहे हैं, उनकी पत्नी बहुत अच्छी लड़ाई लड़ रही है, जनता उनके साथ है। अगर आप उनकी रैलियों में भीड़ देखेंगे, अगर आप कल्पना को सुनने वालों की भीड़ देखेंगे तो अलग ही एक भीड़ है। जितनी भीड़ उसके मोबाइल पे बोलने से आ जा रही है, कल्पना की रैली में जितनी भीड़ उसके मोबाइल से सुनने में आ जा रही है, इतनी गृह मंत्री की रैली में नहीं आ पा रही है।
बिल्कुल सही बात है। हम्म।
और वो कहते हैं चंपई कहाँ है भाई, हैं?
हम्म।
तो चंपई भी ढूंढ के नहीं ला पा रहे हैं लोगों को, आदिवासियों को, आदिवासी कहाँ छुप गए हैं। तो ये जो असर आप देख रहे हैं ये जताता है कि जनता उनके साथ है, लेकिन जनता एक सिस्टमेटिक तरीके से ही तो उनके साथ रहेगी ना।
हम्म।
अगर जनता को ही आप रोक देंगे, चुनाव में ही आप धांधली कर लेंगे, तमाम चीजें आप कर लेंगे, तो कैसे जीतेंगे?
हम्म।
इसका जवाब कौन देगा?
हम्म।
जी
सर आखिरी सवाल, क्योंकि राजनीति में कोई भी बात ऐसी नहीं कही जाती है। इससे पहले अरविंद केजरीवाल ने ये जो एक सियासी बात छेड़ी कि योगी आदित्यनाथ की कुर्सी खतरे में है, उसके पहले अब तमाम पत्रकार आप भी ये बात कह रहे थे, लेकिन अरविंद केजरीवाल के बाद कहने के बाद उसका फायदा जरूर दिखाई दिया। हमने अभी 24 के चुनाव में इसका असर देखा। लेकिन केपी मलिक सर, अखिलेश यादव ने ये बात जो कही है, महाराष्ट्र और झारखंड में चुनाव है, उत्तर प्रदेश में उपचुनाव है, ये बात जो कही है कि महाराष्ट्र चुनाव के बाद दिल्ली वालों ने तय कर लिया है कि इनकी कुर्सी नहीं बचेगी, इनकी कुर्सी छिन जाएगी, इसका राजनीतिक असर क्या पड़ेगा, क्या फायदा होगा इससे विपक्ष को?
देखिए प्रज्ञा, अगर आप देखें विपक्ष को तो कोई फायदा नहीं होगा, विपक्ष को तो उल्टा नुकसान ही होगा अगर योगी को हटाते हैं। आप देखिए, अगर हम 24 की बात करें और 24 में जिस तरह के नतीजे आए थे, उससे कहीं ना कहीं जो गुजराती दिल्ली में जो ग्रुप बैठा है, जो अपने हाथ में सारा रिमोट लेके बैठा है, वो कहीं ना कहीं कमजोर पड़ता हुआ नजर आया था और दयनीय स्थिति में था, स्थिति खराब हो गई थी, बड़ा कमजोर लग रहा था।
हम्म।
इन्होंने दो राज्यों में चुनाव कराया और हरियाणा में इन्होंने एनी how चुनाव जीत लिया, तो एक संजीवनी इनको मिल गई। तो अब ये चाहते हैं कि जो दो राज्यों में चुनाव चल रहा है, अगर वो इसमें से जीत जाते हैं तो वो मजबूत होकर उभरेंगे और फिर वो आरएसएस की भी नहीं सुनेंगे और वो तुरंत जो है बाबा को हटाएंगे।
हम्म। हम्म।
और जो बात हम संजय जोशी की बाकी लोगों की कर रहे हैं, हो सकता है कि उनकी भी एंट्री ना होने दें, तो वो एक मजबूती के साथ उभरेंगे।
हम्म।
उसी के तहत ये फॉर्मूला अखिलेश यादव जता रहे हैं।
आशंका जता रहे हैं अखिलेश यादव, क्योंकि अखिलेश यादव को भी अंदाजा ये है कि हरियाणा जैसे मजबूत राज्य में जहां भारतीय जनता पार्टी के खुद के लोग नहीं कह रहे थे कि हमारी सरकार बन सकती है, और उन परिस्थितियों में वहां सरकार भारतीय जनता पार्टी की बन गई, तो इन्हीं परिस्थितियों में अगर एक राज्य में, छोटे राज्य में, झारखंड में भी चुनाव भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन जाती है इस चुनाव में, तो दिल्ली बहुत मजबूत हो जाएगी और दिल्ली को यूपी का डिसीजन लेने के लिए कोई नहीं रोक पाएगा।
हम्म
ये आशंका जाहिर अखिलेश यादव ने की है और ऐसी आशंका जाहिर करने वाले कई लोग हैं। उन्होंने एक सार्वजनिक प्लेटफॉर्म पर आशंका जाहिर की है, हम और आप चैनल पे करते हैं, बाकी लोग अपनी बातचीत में करते हैं।
हम्म
ये कई तरफ से आशंकाएं जाहिर हो रही हैं और इस आशंका में मजबूती मुझे दिखाई दे रही, क्योंकि मैंने पहले ही कहा कि बाबा को आज घेरने की कोशिश उत्तर प्रदेश से भी हो रही है और दिल्ली से भी हो रही है।
हम्म
तो दिल्ली को अगर एक और संजीवनी मिलती है, डबल संजीवनी मिलते ही दिल्ली कूदने लगेगी, फिर किसी की परवाह वो करेगी नहीं और तुरंत आपको जो चाहे वो नीतीश कुमार हो चाहे बाकी पार्टियां हो, तोड़फोड़ भी शुरू होगी, तोड़फोड़ भी शुरू होगी और वो कोशिश करेंगे कि अपना पूर्ण समर्थन दिल्ली में जुटा लें और उसके बाद फिर चक्रव्यूह शुरू हो और रबर स्टैंप एक सीएम बिठा देंगे।
हम्म हम्म हम्म
रबर स्टैंप सीएम तो तय है झारखंड में बैठना, अगर झारखंड में सरकार बनती है, फिर एक रबर स्टैंप सीएम यूपी में भी बैठेगा।
जी।
ये उनका सोच है और ये उनका मानना है कि हमें अपने हाथ में लेना है चीजों को।
हम्म।
तो उसके बाद आप एक ऐसा रबर स्टैंप सीएम यूपी में देखेंगे जो आपने सोचा भी नहीं होगा।
यस बॉस वाले। हम्म
यस बॉस वाले, बिल्कुल यस बॉस वाले बैठे हैं ना, हरियाणा, मध्य प्रदेश, राजस्थान, यस बॉस सब बैठे हैं, छत्तीसगढ़ में बैठे हैं, तो ये यस बॉस वाले उनको बिठाने।
हम्म। चलिए। हम्म हम्म हम्म। आसाम। हम्म।
जी।
जी चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया केपी मलिक सर, आपने समय दिया। दर्शकों का भी बहुत बहुत आभार। हम फिर मिलेंगे अगली चर्चा में, अभी के लिए इतना ही। नमस्कार। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जय हिंद।